है कैसे आप सबाज में करने वाला हूं रियल्मी 80S 5G और रियल्मी करता है अगर आप ऐसे वीडियो देखते रहना चाहते हो तो सब्सक्राइब करके चैनल को सपोर्ट करना मत भूलना चले स्टार्ट करते हैं कि दोनों स्मार्टफुन में रचे जुरायम वेरेंट है जो 128GB स्टोरेज के साथ आता है प्राइजिंग के अगर बात करें तो फ्लिप काट पे जो मुझे दोनों स्मार्टफुन का लास्ट प्राइस दिखा दोनों के बीच में विदाउट इनी डिसकाउंट दो अज़र रुपे का गैप मिलेगा रियल्मी 8S को बार दिया है इक डिमेंसिटी एट हने टेन प्रोसेसर ने और रियल्मी X7 को डिमेंसिटी एट हने जुट है दोनों स्मार्टफुन में आपको 64 मेगा पिक्सल का ट्रिपल रियर कामरा सेटप मिल जाएगा 16 मेगा पिक् इचेस का फुल एजडी प्लस LCD डिस्प्ले मिल जाएगा 90 हट से रिफ्रेश रेट के साथ और रियल्मी X7 में 6.43 इचेस का फुल एजडी प्लस Super AMOLED डिस्प्ले 60 हट से रिफ्रेश रेट के साथ दोनों स्मार्टफुन में पीक ब्राइटेस मिलेगा आपको 600 निट्स रियल्मी 8S में दो बड़ा अड्वांटेज है जो मुझे लगता है किसी भी यूजर को अट्रैक्ट कर सकता है एक हेटफोन जैक मिल जाएगा और दूसरा दो सिम कार्ट के साथ आप माइक्रोजडी कार्ट भी यूस कर सकते हो रियल्मी X7 में अब दो सिम कार्ट तो लगा बैक के साथ आता है अगर बात करो तो दोनों स्मार्ट फोन अल्मोस्ट सेम लगा लेकिन थोड़ा सा कॉंपैक्ट थोड़ा सा हलका है रियल्मी एक सेवन तो आपको ज्यादा बेटर फील होगा अब इस सॉफ्ट्यर दोनों स्मार्ट फोन में एंड्रोइड 11 बेस्ट रिय गेम स्पेस से मैंने सारे अप्स को रिमूफ कर दिया तो चले सबसे पहले दोनों स्मार्ट फोन को एक बर रिबूट करके देखते है तो रियल्मी 8S पहले बूट हो गया 31 सेकंड लिया मोर अलेस बूट होने में और रियल्मी एक सेवन ने 34 सेकंड अब गईसे हम चेक करें करके दोनों स्मार्टफोन का सिचियर्टी सिस्टम पहले आम ट्राइ करेंगे रियल्मी एक सेण में आकको देखनाburst में साईड मांटेट में ढखने करके देखा है अगस्दोर स्मार्टट फोन अल्मॉस सेम classroom के अगर बात करें तो रियंग एक स्पीरियंस हो चीपाल दिख करके मैंने दोनों स्माट फून को साइट बसाइड डाय Cleanser करके देखा और इसी बार फिर से सम्सेंे मैं रिजर्ट देखने को मिला यानि दोनों स्माट वन्यारों चैम पर अनलॉक हो रहा है मतल oike अब स्पीड टेस्ट सारे अप्स को मैंने बैगराउंड जाटा दिया है दोरों स्पार्टफून से वाइफाइ नेटवर्क से कनेकेड है तो चले स्टार्ट करके सबसे पहले सेटिक्स करें आंक आंक एफ गवर्र स्टार्स कर्षा जाएफ़ टमाने डा जरा रहराबर्क ऑन्लाटव पूद अपूदाएबर्क सेक्षेवर्क सिंग में इनकेड़ाइबर्क से कनेके अधर च oni बए घर घर उरे सेस्टार्कuba है झाल झाल तो गईज श्पीड टेस्ट का विनर है रियल्मी एक सेट फाइजी अब गईज हम चेक करें इन दोनों स्मार्टफवन का रैम मैंगेजमेंट मल्टी डास्किंग दोनों स्मार्टफवन शेलियो रैम फेरेंट है तो चले देखते हैं यह बारत हेरा अप्स को दोनों तो गईज दोनों स्मार्टफवन छेलियो रैम वेरेंट है दोनों स्मार्टफवन में रियल्मी यूई 2.0 रन कर रहा है लेकिन रियल्मी एटेस ने बेटर परफॉर्म किया तो इक्स्ट्रा गेम रियल्मी एटेस ने हैंडल कर लिया एन गईज एक और चीज़ आप लोग ने नोटिस किया होगा जब मैंने इंस्टाग्राम लोड किया तो इंस्टाग्राम का जो रियल्स था वो इंस्टेंटी लोड कर दिया रियल्मी एटेस ने लेकिन रियल्मी एक सेवन ने थोड़ा सा टाइम लिया लोड करने में यानि ज्यादा अच्छा परफॉर्मिस दे वी प्लेस टॉर से क्टीन सो चालीं का गेम इंट्ल के ए ये सेंड गेम करें लिया ऊज बाता कर defence मेंबना नने सबया और समस्क्राइब गीग बेंच स्कोर के अगर बात करो तो सिंगल कोर का स्कोर, Realme 8S का और मल्टी कोर का स्कोर, Realme X7 का ज्यादा देखने को मिल रहा है, डिस्प्ले की बात करो तो Realme 8S में 90Hz के साथ LCD डिस्प्ले आपको मिल जाएगा, और Realme X7 ओफर करता है 60Hz के साथ Super AMOLED डिस्प्ले, करता है, यह तो होगी है specs, अगर experience के बात करो तो Realme X7 का वें एंगल मुझे slightly better लगा, colors के अगर बात करो तो दोनों स्मार्टफोन का color मुझे equally impressive लगा, लेकिन थोड़ा सा better कह सकते हो, Realme X7 थोड़ा सा vivid color offer करता है, और इस कहीं कहीं पर मुझे Realme X7 का डिस्प्ले थोड़ा सा sharp भी ज्यादा लगा, दोनों स्मार्टफोन में आपको single speaker मिलेगा, quality के अगर बात करो तो दोनों स्मार्टफोन का speaker loud है, बहुत ज्यादा नहीं, लेकिन loud enough है, quality भी मुझे अच्छी लगी, बेस वगएरा सुने में, music सुने में मज़ा है, और साथ में YouTube पे unboxing, reviews वगएरा जैसे वीडियो भी आप enjoy कर सकते हो, यानि दोनों स्मार्टफोन में speaker से आपको काम चल जाएगा, कोई खास complaint आप नहीं करोगे, हाँ dual speaker होता तो ज्यादा मज़ा आता, अब बात करते हैं दोनों के comparison की, तो गाइस दोनों स्मार्टफोन में ने कुछ music सुन कर देखा, कुछ YouTube पे वीडियो देखा, और मेरे लिए थोड़ा सा मुश्किल हो गया दोनों स्मार्टफोन में से कौन सा speaker में pick करो, तो मैं थोड़ा सा confused हूँ, सेंपल आपको सुना देता हूँ, अब खुलते साइट करो. अब खुलते साइट कर देता हूँ, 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 पख़ए लेखू प्रेटिंग समय यैच जझाल artifacts कि अईघ ये ले लोड़ औाम हो आपक बेंस बार कूखसे लिः ले씁आ अुम मेशं कि सुखच कुम मुझिंगा सुम है ै goes एक और इंपॉर्टन चीज बैटरी 5000 मिलेंपर की बैटरी में और 4310 मिलेंपर की बैटरी आपको वीडियो शूट करने में लगबग 1.5 घंटी के आसपास लग गया है लेकिन वीडियो एडिट करके 10-15 मेंट का बनाना पड़ता है तो इतने सारे टेस्ट के बात और लगबग एक दिएड़ खंटी के बाद दोनों स्माटफोन ने कितना बैटरी यूज़ किया है चलिए चेक कर लेते हैं तो रियल में एक सब्सक्राइब यानि पास सो मिलेंपर बैटरी यूज़ हुआ है इन में गाइस कैमरा दोनों स्माटफोन से मैंने कुछ शॉट्स लिया है इसा शॉट लिया है कि आपको आइडिया हो जाएगा दोनों स्माटफोन के कैमरे के परफॉर्मेंस का और साथ में वीडियो रिकॉर्डिंग विद आडियो का सैंपल भी मैं शेयर करूंगा उमीद करता हूं वीडियो आप लोगो पसंद आयोगा वीडियो हेलफुल लगा अजिक येजिक आपए मैं अपका और साथ में वीडियो दधकर और साथ डी आडियो आपकर उम् झाल झाल रिल्मी 8s, 1080p, 30fps रिल्मी 8s, 1080p, 30fps रिल्मी 8s, 1080p, 30fps रिल्मी 8s, ultra steady mode on रिल्मी 8s, 1080p, 60fps, ultra steady mode on रिल्मी 9s, 1080p, 30fps I still have a high speed 4K, 30fps